हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मजे में? आज की क्लास में आप बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट सीखेंगे, utilization of input tax credit. जो ITC होती है उसे हम कैसे यूटिलाइज करते हैं, ITC क्या-क्या हो सकती है। It can be CGST, it can be SGST, it can be UTGST, it can be IGST, कुछ भी हो सकता है। अब ये सब आउटपुट टैक्स में से कैसे एडजस्ट होते हैं? मतलब अगर मेरे पास आईजीएसटी है, राइट, और आउटपुट लाइबिलिटी लेकिन मेरी सीजीएसटी एसजीएसटी है, तो क्या मैं पे कर सकता हूं, राइट? या फिर मेरे पास सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी सबकी Input Tax Credit है, तो किसे पहले यूज करना है, किसे बाद में यूज करना है, how to use these ITC, right? ये एक कॉम्प्लेक्स कानून है, थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है और बच्चों से गलती हो जाती है इसे यूज करने के तरीके में, राइट? लेकिन मैं क्या करूंगा, आपको एक टेबुलर प्रेजेंटेशन सिखाऊंगा और अगर वो चार्ट मेरे दिमाग में बैठा हुआ है तो ITC क्लेम करने में मुझसे कभी गलती नहीं होगी, आई गारंटी। एक ऐसा यूनिक चार्ट आपको सिखाऊंगा जिस चार्ट से ही ऑटोमेटिक कैलकुलेशन सही होगा। मतलब आप अपना क्या करेंगे, कोई भी क्वेश्चन हो आप उस चार्ट में उसको भर दीजिए, अपने आप सही आंसर आ जाएगा। अगर आप कुछ भूल भी रहे हैं कानून तो भी गलती नहीं होगी, राइट? तो ये टेक्निक आज आप सीखने जा रहे हैं। तो आप देखेंगे utilization of ITC, इसमें कई सारे पॉइंट्स हैं विच इज बेसिकली लॉ, यही लॉ है। ये सात बातों का ध्यान हो, देना होता है वाइल यूटिलाइजिंग ITC. इन सातों बात को, इन सभी बातों को मैं एक चार्ट में इस तरीके से इनकॉर्पोरेट कर दूंगा कि ये ऑटोमेटिक ये सातों बातें अप्लाई होते जाएंगी जब भी आप इस चार्ट को यूज करके Input Tax Credit को क्लेम करेंगे। देखिए, आपको हमेशा इस तरीके से बताया जाएगा कि आपका आउटपुट टैक्स कितना कितना है और Input Tax कितना कितना है। तो आप क्या करेंगे, आप कुछ इस तरीके से हमेशा चार्ट बनाएंगे। आईजीएसटी, यहां लिखेंगे सीजीएसटी, और यहाँ पे या तो एसजीएसटी होगा अगर आप स्टेट वाले हैं, और नहीं तो यूटीजीएसटी होगा, कोई एक ही होगा, दोनों तो होगा नहीं, ठीक है। इधर की तरफ आप लिखेंगे Input Tax, अगेन इसी ऑर्डर में यहाँ पे भी लिखेंगे आईजीएसटी और आईजीएसटी वाला जो अमाउंट है, ठीक है, सीजीएसटी उसके बाद लिखेंगे।
CGST और SGST, ठीक है। अब इसका अमाउंट कितना है रुपी, यहाँ पे, यहाँ पे इसका रुपी भी और यहाँ पे, या फिर एक कॉलम और बढ़ा ले क्या हम, रुकिए थोड़ा सा इसको हम यहाँ पे जो रुपी फिगर है आउटपुट टैक्स का तीनों का ये लिख देंगे और यहाँ पे इसका वाला रुपी फिगर लिख देंगे, ठीक है। अब क्या करना है, जैसे मैं ये चार्ट बना रहा हूं बस इसी तरीके से आपको क्रेडिट लेनी है। पहले तो कुछ भी क्वेश्चन है ये पूरा बना दीजिए ऐसे ही, और ध्यान दीजिएगा पहले मैंने आउटपुट टैक्स में पहला कॉलम आईजीएसटी लिखा है, फिर सीजीएसटी, फिर एसजीएसटी, ऐसे ही लिखिएगा। इधर इनपुट टैक्स में भी ऊपर आईजीएसटी लिखिए, फिर सीजीएसटी, फिर एसजीएसटी, तो आपको भी ऐसे ही लिखना है, ठीक है। अब क्या करना है, आईजीएसटी का जो भी अमाउंट है पहले आप इसे एडजस्ट करेंगे यहां से, ठीक है, नंबर वन यहां पे। फिर अगर कुछ बच गया तो कहां से एडजस्ट होगा, ये या तो यहां से हो सकता है या फिर यहां से कहीं से भी हो सकता है, दोनों पे टू लिखा, जहां मर्जी वहां। मतलब अगर आपके पास आईजीएसटी का क्रेडिट पड़ा हुआ है पांच हजार रुपए का, लेकिन आउटपुट जो आईजीएसटी था, मतलब आउटपुट पे टैक्स सिर्फ चार ही हजार था, तो भाई चार हजार तो आउटपुट आईजीएसटी पे करने में यूज हो गया, लेकिन एक हजार बचा है तो उससे क्या पे करे, उससे जो मर्जी वो पे कर दो, उससे सीजीएसटी पे कर दो या फिर एसजीएसटी पे कर दो, जो मर्जी वो कर दो, जो मर्जी वो कर दो, और जिस रेशियो में चाहो उस रेशियो में कर सकते हो। अभी एग्जाम्पल ले लेके भी समझेंगे, ठीक है। मतलब कोई प्रायोरिटी नहीं है, मेरा मन कर रहा है कि जो बचा है उसे आईजीएसटी पे कर दे, कर सकते हैं, मन कर रहा है सीजीएसटी पे करे, कर सकते हैं, दोनों कुछ कुछ अमाउंट पे कर दे वो भी कर सकते हैं। अब इसके बाद एसजीएसटी सीजीएसटी यूज करना है। क्या आईजीएसटी एग्जॉस्ट पूरा करने के पहले हम सीजीएसटी यूज कर सकते हैं? नहीं, पहले आपको ये आईजीएसटी एग्जॉस्ट करना ही पड़ेगा, ये खत्म करना है, ये खत्म करने के बाद सीजीएसटी यूज करेंगे। यानी पहले इतना काम कर लीजिए, तीनों कॉलम में ले जाइए, ठीक है। अब है ही नहीं, लाइबिलिटी नहीं है, पूरा एग्जॉस्ट ही नहीं हो पा रहा है, तो को-, कोई बात नहीं, खत्म काम, ठीक है। अब क्या है, अब सीजीएसटी बचा है, सीजीएसटी का क्या करेंगे, सीजीएसटी से पहले सीजीएसटी पे होगा, अगर बच गया तो पे होगा आईजीएसटी। बस ध्यान दीजिएगा, सीजीएसटी से एसजीएसटी पे नहीं हो सकता है। सीजीएसटी से पहले क्या पे होगा? सीजीएसटी से पहले सीजीएसटी पे होगा और फिर जो बच गया वो आईजीएसटी पे होगा। क्या ऐसा पॉसिबल है कि आईजीएसटी अभी भी बचा हुआ है? हाँ बिल्कुल पॉसिबल है यार। आईजीएसटी का आउटपुट टैक्स दस हजार रुपया था, इनपुट टैक्स सिर्फ चार हजार रुपया था, तो चार हजार के बाद अभी छह हजार रुपया और बचा हुआ है ना आईजीएसटी। तो अब क्या करेंगे, सीजीएसटी, जब अगला सीजीएसटी यूज करेंगे तो पहले सीजीएसटी को पे करेंगे, बच गया तो आईजीएसटी पे कर देंगे। बिल्कुल उसी तरीके से अब सीजीएसटी को पहले खत्म कर देना है, सीजीएसटी अब खत्म हो गया, ठीक है। अच्छा, कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि इतना काम करने के बाद भी बच गया, अब इसके बाद भी बच गया तो वो एक अलग विषय है, ठीक है, लेकिन पहले ये काम कर देना है। फिर उसके बाद एसजीएसटी की बारी आएगी। अब एसजीएसटी का क्या करना है, पहले इससे एसजीएसटी पे होगा, एसजीएसटी पे होगा, और जो बच गया उससे क्या पे होगा, आईजीएसटी पे होगा। पहले आईजीएसटी एग्जॉस्ट करना है, ये पहले एग्जॉस्ट करना है, फिर ये एग्जॉस्ट करना है, फिर ये एग्जॉस्ट करना है, एक एक करके ही करना है, एक साथ नहीं कर सकते। पहले आईजीएसटी खत्म होगा तभी सीजीएसटी यूज होगा, सीजीएसटी खत्म होगा तभी एसजीएसटी यूज होगा। आइए अब एग्जाम्पल कराते हैं, और फिर जब एक आध एग्जाम्पल करा लेंगे ना तब आपको लॉ पढ़ाएंगे। अभी लॉ पढ़ेंगे तो आप कहेंगे कितनी उलझन वाली बात कह रहा है भाई, क्यों? क्योंकि अभी आइडिया तो है नहीं आपको, आप कर लेंगे तो बल्कि तब लैंग्वेज समझ में आएगी, तो आपको समझ में आएगा ये चार्ट बना के कितनी बड़ी हेल्प की है मैंने। अभी तो आपको लग रहा हो एक ऑर्डिनरी चार्ट है, लेकिन जब ये लॉ पढ़ेंगे तो आप कहेंगे अच्छा ये वाली बात अपने आप ऑटो अप्लाई हो जा रही है जब हम इस तरीके से काम कर रहे हैं। तो IGST, CGST, SGST, output tax, input tax. Output tax IGST का है छः हज़ार रुपया, ठीक है, और इनपुट टैक्स है आठ हज़ार रुपया। पाँच हज़ार रुपये सीजीएसटी है, पाँच हज़ार रुपये एसजीएसटी है, ठीक है। चार हज़ार रुपये ये है, चार हज़ार रुपये इसकी भी क्रेडिट है, ठीक है। इनपुट टैक्स ये है, आउटपुट टैक्स ये है। अब कैसे हम करेंगे, हमको तो मालूम ही है कि मेरा तरीका क्या है। पहले हम बनाएंगे चार्ट आउटपुट टैक्स, इसमें हम लिखेंगे आउटपुट टैक्स के अंदर ऐसे ही बनता है ना। देखिए पहले तो फटाफट लाइन वाइन खींच दीजिए, ठीक है। IGST, CGST, SGST, ठीक है। आउटपुट टैक्स कितना कितना है भर लीजिए। IGST छः हज़ार रुपये, देखिए इस कॉलम से उठा के भर रहे हैं, ये अब हम सॉल्यूशन करने लगे। छः हज़ार, पाँच हज़ार, पाँच हज़ार। अब इधर भरिए इनपुट टैक्स, इनपुट टैक्स में भी पहले IGST भरिएगा। IGST कितना है आठ हज़ार, फिर उसके बाद CGST चार हज़ार, उसके बाद SGST चार हज़ार। चलिए यूज़ करिए। पहले इस आठ हज़ार रुपये की IGST को कंज्यूम करना है, पूरी तरीके से ख़त्म करना है। कैसे किया जाएगा? पहले तो IGST पे होगा, यही ना बताए थे। देखो पहले तो IGST पे होगा, तो पहले IGST पे कर दो छः हज़ार, कितना बच गया? अभी इस आठ हज़ार में दो हज़ार रुपये बचा हुआ है, है कि नहीं? दो हज़ार रुपये की ITC बची हुई है। कैसे यूज़ करें, क्या पे करें? CGST पे करें कि SGST पे करें? कुछ भी आपकी मर्जी, ठीक है। तो यहाँ पे गाना बजेगा मेरी मर्जी। अब ये दो हज़ार रुपये मेरे पास बचा हुआ है, क्या क्या हो सकता है? हम दो हज़ार रुपये यहाँ से ले लिए, यहाँ से नहीं लेंगे, ये हो सकता है। दूसरा हो सकता है कि हम दो हज़ार रुपये यहाँ से ले लें और यहाँ कुछ ना लें। तीसरा हो सकता है हम यहाँ से एक हज़ार ले लें, यहाँ से एक हज़ार ले लें। चौथा हो सकता है यहाँ से हम पंद्रह सौ ले लें, यहाँ से पाँच ही सौ ले लें। ये हो सकता है यहाँ से पाँच सौ ले लें, यहाँ से पंद्रह सौ ले लें। यहाँ हम बारह सौ ले लिए, यहाँ से आठ सौ रुपया ले लिए, यहाँ आठ सौ ले लिए, यहाँ बारह सौ ले, अरे जो मर्जी जैसे मर्जी वैसे लो, ग्यारह सौ ले लो, यहाँ नौ सौ ले लो। ये जो बचा दो हज़ार है उसको घटाने का विकल्प बता रहे हैं कितना हो सकता है, कुछ भी कैसे भी घटा सकते हो। क्या ये बात दिमाग में बैठी रहेगी हमेशा कि जब IGST की हम ITC लेते हैं तो CGST SGST दोनों से हम घटा सकते हैं, चाहे जैसे घटा सकते हैं, किसी भी रेशियो में घटा सकते हैं और जिससे मर्जी उससे घटा सकते हैं, ठीक है। हम कहते हैं ठीक है भाई, जब किसी से भी घटा सकते हैं तो घटा देते हैं, एक एक हज़ार रुपया दोनों जगह से घटा देते हैं, क्या ही है, ठीक है। अब CGST कहाँ से घटता है? पहले CGST से घटेगा चार हज़ार रुपया और SGST भी यहाँ से घटेगा चार हज़ार रुपया। चांस की बात देखो कितना बढ़िया क्वेश्चन किए थे, सारी लाइबिलिटी नील हो गई, ये भी नील, ये भी नील और ये भी नील। अच्छा मान लो CGST यहाँ चार हज़ार की जगह पाँच हज़ार होता तो क्या होता? चार हज़ार यहाँ से घटाते, एक हज़ार क्या यहाँ से घटाते? अरे नहीं, ये तो पहले ही खत्म हो चुका है GST, ये तो खत्म हो चुका है GST, तो जो बच जाता है वो ITC कैरी फॉरवर्ड हो जाता है। ओ सर कितनी नई बात सीखने को मिली आज, कैरी फॉरवर्ड ऑफ ITC. अगर आपकी ITC कंज्यूम नहीं हुई तो वो ITC कैरी फॉरवर्ड हो जाती है, आगे बढ़ जाती है, ठीक है। क्या आप मुझे अलाउ करेंगे क्वेश्चन चेंज करना?
क्वेश्चन चेंज कर दूं, ये एग्जाम्पल वन था, अब एग्जाम्पल टू बना रहे हैं। आउटपुट टैक्स कितना कितना और Input Tax कितना कितना। अच्छा, क्या सीजीएसटी एसजीएसटी का आउटपुट टैक्स अलग अलग हो सकता है? कि मान लो हम सीजीएसटी लिख दे पाँच हजार रुपये और ये लिख दे चार हजार रुपये, क्या ऐसा हो सकता है? जल्दी बताओ, क्या ऐसा हो सकता है? नहीं, जीवन में कभी नहीं हो सकता, क्योंकि जो भी माल आप बेच रहे हो उस सेल पर सीजीएसटी एसजीएसटी बराबर बराबर लगेगा, तो कैसे अलग अलग हो सकता है? कभी भी ये अलग अलग हो ही नहीं सकता, ये कभी जीवन में अलग अलग नहीं हो सकता। ठीक है, आउटपुट टैक्स का सीजीएसटी एसजीएसटी हमेशा बराबर रहेगा। तो अगर ये पाँच हजार है तो दूसरा वाला भी पाँच ही हजार होगा, अगर चार हजार है तो दोनों ही चार हजार होगा। Input Tax की बात कर लेते हैं। ठीक है, अब इसी में हम बदलेंगे अपनी सारी फिगर्स को। आइए, आउटपुट टैक्स तो देखिए हमने उतना ही लिया है, सेम है, छः हज़ार पाँच हज़ार पाँच हज़ार। Input Tax लिख लेते हैं आठ हज़ार, पाँच हज़ार और तीन हज़ार। ठीक है, तो आप बताएंगे सर सबसे पहले क्या करना है, आईजीएसटी को एडजस्ट करना है, छः हज़ार एडजस्ट कर दिया। अब बचा तीन हज़ार रुपया, नहीं दो हज़ार रुपया, आठ हज़ार में से छः हज़ार गया, बचा दो हज़ार रुपया। दो हज़ार कहाँ से एडजस्ट करें, तो आपने यही सीखा है कि जहाँ मर्जी वहाँ से कर लीजिए सर, सीजीएसटी एसजीएसटी जहाँ मर्जी वहाँ से कर लीजिए। कहाँ से कर लें? आप कहोगे सर एक एक हज़ार रुपया दोनों जगह से कर लीजिए, कर लिया। ठीक है, अब क्या होगा, पाँच हजार रुपए की सीजीएसटी की क्रेडिट आपके पास अवेलेबल है, तो यहां से लेकिन हम ले कितना पाएंगे, सिर्फ चार ही हजार तो ले पाएंगे, और एक हजार रुपया ये क्या होगा, सीजीएसटी कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। CGST carry forward, ITC of CGST carry forward हो जाएगा ऐसे लिखते हैं ITC कैरी फॉरवर्ड। अब अगले महीने इसकी क्रेडिट मिल जाएगी, अगले महीने आप घटा लेना और, ठीक है। CGST कितना, एक हजार रुपया, क्योंकि पाँच ही हजार लाइबिलिटी थी ना बेटा, तो चार हजार एडजस्ट हो गया, एक हजार बच गया। अब SGST क्या है, यहाँ पे मिलेगा SGST तीन हजार रुपया। अब यानी यहाँ पे क्या आ जाएगा, पाँच हजार में से चार हजार गया, एक हजार रुपये की ये लाइबिलिटी बची, ये नील हो गया, ये नहीं देना है, ये भी नील हो गया, ठीक है। और ITC carry forward, CGST एक हजार कैरी फॉरवर्ड होगा और SGST पेबल हो जाएगा एक हजार रुपया। क्या आपको ये स्मार्ट लग रहा है? मतलब ये तरीका आपको स्मार्ट लग रहा है कि हम एक हजार रुपया कैरी फॉरवर्ड करें और हजार रुपया पे कर दें? गलत नहीं है, कानूनन सही है, कानूनन सही है, लेकिन ये नॉन इंटेलिजेंट आंसर है, ये नॉन इंटेलिजेंट आंसर है। मुझे GST का कानून ये कहता है कि आप जहां मर्जी वहां से एडजस्ट कर लो। तो देखो मैं इंटेलिजेंटली कैसे एडजस्ट करूंगा, मैं कहूंगा छह हजार तो यहां मजबूरी एडजस्ट करना, फिर यहां से और यहां से हम जो चाहे जो एडजस्ट कर सकते हैं, तो फिर हम हजार हजार क्यों एडजस्ट करेंगे। यहाँ पे मेरे पास पाँच हज़ार की क्रेडिट है, अरे अभी करना नहीं है, लेकिन आँख तो खुली है ना, दिमाग तो खुला है ना। पाँच हज़ार रुपये की लाइबिलिटी है, पाँच हज़ार रुपये की ये क्रेडिट है, ये तो पूरा एडजस्ट हो ही जाएगा। तो क्यों बेवकूफ़ों की तरह यहाँ से एडजस्ट करें हज़ार रुपया, दो हज़ार रुपया पूरा यहीं से एडजस्ट करते हैं ना। कर तो कहीं से भी सकते हो, यही ना सिखाए हैं कि या तो CGST से करो या तो SGST से करो, जहाँ मर्जी वहां से करो, हम यहाँ से एडजस्ट करेंगे। अब ये पाँच हज़ार रुपये की क्रेडिट यहाँ पे पूरी लेंगे और ये तीन हज़ार की क्रेडिट लेंगे। देखिए यहाँ भी नील हो गया, यहाँ भी नील हो जाएगा, ना कैरी फॉरवर्ड होगा ना पेबल होगा कुछ। अरे क्यों ही हम सरकार को एक हज़ार रुपया देने जाएं, हम सरकार को कहेंगे एक काम करो मेरा CGST हज़ार रुपया रखे रहो और ये लो SGST का हज़ार रुपया। ये कौन सी बेवकूफ़ी है, दिमाग लगाओ ना, ठीक है। अच्छा अब बात आती है कि सर अगर मैंने पहले वाला आंसर किया होता तो क्या वो सही था या गलत था? कानूनन सही था। अब बात आती है सर एग्जाम में नंबर पूरे मिल जाते, अगर मैं कॉपी चेक करूंगा तो मैं नंबर काट लूंगा, मैं कहूंगा कि इसको ये पढ़ा लिखा है लेकिन इस लायक नहीं है कि इसको प्रोफेशनल डिग्री मिलनी चाहिए, क्योंकि ये क्लाइंट का सत्यानाश कर देगा। पढ़ लिख के तो आया है, तेज है, रटता बढ़िया है, ठीक है, तो ठीक है रटता बढ़िया है तो बीकॉम एमकॉम जाके करे, वहां नंबर बढ़िया पाए, या सीए CS में हम इसको नंबर नहीं देंगे, इस लायक नहीं है ये। बात समझ में आ रही है यार? तुम्हारा काम क्या है, क्लाइंट से पैसा लोगे तुम, यही काम करने का, और सोचो जरा उसको बेवकूफ बना दिए कि नहीं तुम, उसका हजार रुपया गवर्नमेंट के पास रुकवा दिए हो और हजार रुपया उसे पे करा दिए हो। किस बात का पैसा दे रहा है क्लाइंट तुमको? अरे इंटेलिजेंट प्लानिंग का कानून तो उसको भी पता है, और सॉफ्टवेयर आता है जो खुद ही कर देता है सारी चीज। पैसा तुमको दे रहा है तुम्हारे दिमाग का।
जब आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी में किसी भी रेशियो में बढ़ सकता था तो कोशिश करो कि हम ऐसे बांटें कि ओवरऑल लायबिलिटी कम आए मेरी। ओ सर, यानी बात तो बड़ी सुंदर लग रही थी अभी तक, आप इतना बढ़िया बता रहे थे किसी भी रेशियो में बांट दो, लेकिन किसी भी रेशियो में नहीं बांटना है, खोपड़ी लगानी है, ठीक है, कि ऐसे बांटना है ताकि ओवरऑल लायबिलिटी कम आए। चलिए ठीक है सर, अगर आप ऐसा कह रहे हैं तो ये ऐसे ही कर लेंगे। आइए तीसरा एग्जाम्पल, सुपर स्मार्ट बना देंगे आपको, आप चिंता मत करिए, आज की क्लास बड़ी ही जबरदस्त क्लास है, ठीक है। क्रेडिट क्लेम करना ये बच्चों का खेल नहीं है, लेकिन आपके लिए बच्चों का खेल बना देंगे, ठीक है। अच्छा, जब भी कोई वीडियो बहुत यूनिक लगे, कुछ बहुत अच्छा लगे, मजा आ जाए आपको, तो ये बात आप अपना एक्सप्रेस भी किया करिए, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, मैं कोई यूट्यूबर वगैरह तो हूं नहीं, हूं तो टीचर, राइट। तो आपको लाइक करिएगा, ये सब कहने में थोड़ा सा अजीब लगता है, राइट। तो आप खुद से सोचा करिए कि क्या चीज़ ऐसी है जो मुझे खुद से अप्रिशिएट करनी चाहिए, क्या चीज़ ऐसी है जो मुझे खुद से पसंद करनी चाहिए, क्या चीज़ ऐसी है जो मुझे खुद से लोगों तक और पहुंचानी चाहिए। That's all up to you, ठीक है। देखिए, इंसान बोले चाहे नहीं बोले, चाहिए सबको सब चीज़ होती है, ठीक है। तो मैं नहीं भी बोलता हूं तो मुझे क्या ये सब कुछ चाहिए होता है? हाँ चाहिए होता है। आपको जो चाहते हो वो मिलता है, तो मैं जो चाहता हूं वो मुझे क्यों ना मिले, ठीक है, ये आप सोच लेना। और एग्जाम्पल थ्री करते हैं। सबसे पहले तो आप मुझे बताएंगे ये क्वेश्चन मैंने सही बनाया है कि गलत बना दिया है, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है मैं क्वेश्चन ही गलत बना रहा हूं। देखिए कौन इंटेलिजेंट बच्चा है जो ये बताएगा कि क्वेश्चन सही बनाया है कि मैंने गलत बताया है। कमेंट बॉक्स में तुरंत आंसर कीजिए और बताइए क्वेश्चन इज राइट और रॉन्ग। मैं देखूं कितने सारे इंटेलिजेंट बच्चे बैठे हैं जिसका दिमाग माग खुला रहता है। क्वेश्चन इज राइट और रॉन्ग पहले तो ये बताना है, क्वेश्चन सही है कि गलत है, फिर आंसर की बात करेंगे।
चलिए मेरे हिसाब से आपने आंसर लिख दिया है, ठीक है। बाकी उसके बाद जो भी आपका जवाब हो, आपने सही लिखा है कि गलत लिखा है, उस कमेंट की रिप्लाई कीजिएगा। पहले तो आपने ये बताया कि क्वेश्चन इज राइट और रॉन्ग, ये बताया होगा। अब उस क-, उसी कमेंट की फर्दर रिप्लाई बनाइएगा जिसमें बताइएगा वेदर यू आर राइट और रॉन्ग, तो उसमें लिखिएगा आई एम राइट और रॉन्ग, ठीक है, ये लिखिएगा आप। चलिए मेरे क्लास में तेज बच्चे जरूर होंगे, वो कहेंगे सर गलती है, मैं पूछूँगा कहां, तो कहेंगे सर सीजीएसटी एसजीएसटी का अमाउंट बराबर होगा, ये अलग-अलग नहीं हो सकता। क्यों? मैं कहूंगा क्यों? कि सर अभी तो दो मिनट पहले आप बताए थे ना यहाँ कि ये सीजीएसटी एसजीएसटी बराबर ही हो सकता है, ये गलत नहीं, ये अलग-अलग नहीं हो सकता है। हाँ बेटा, आउटपुट टैक्स का बराबर होना जरूरी है, इनपुट टैक्स का बराबर होना जरूरी नहीं है। क्यों सर? जो परचेज करेंगे उस पर भी तो सीजीएसटी एसजीएसटी बराबर होगा, तो बराबर क्यों नहीं होना चाहिए? गलत है क्वेश्चन। बराबर ही था बेटा, इस महीने का सीजीएसटी एसजीएसटी का इनपुट टैक्स बराबर ही था, लेकिन क्या आपने लास्ट क्वेश्चन में देखा था कि आपकी एक करामात की वजह से एक हजार रुपए का सीजीएसटी कैरी फॉरवर्ड हो गया था? क्या ये लॉफुली सही था कि नहीं था? लॉफुली सही था। अगर आप ये सीजीएसटी एक हजार रुपए कैरी फॉरवर्ड कर लिए होते तो इस महीने के सीजीएसटी में एक हजार रुपया बढ़ गया होता कि नहीं? इनपुट टैक्स बढ़ गया होता, इसलिए बढ़ गया है बेटा। यानी ऐसा हो सकता है, ये पॉसिबल है, ये करेक्ट है, दिस क्वेश्चन इज करेक्ट। लेकिन होनहार बच्चे जितने क्लास में बैठे हैं वो सारे के सारे लिखे होंगे क्वेश्चन ही गलत है, क्वेश्चन सही है, ठीक है। आउटपुट टैक्स ध्यान दीजिएगा, आउटपुट टैक्स अलग-अलग नहीं हो सकता, वो बराबर रहेगा, क्योंकि सेल पे मेरे जितना टैक्स मैं कलेक्ट करूँगा सीजीएसटी उतना ही एसजीएसटी कलेक्ट करूँगा। लेकिन इनपुट टैक्स अलग-अलग हो सकता है because of carry forward. Purchase पे तो जितना सीजीएसटी होगा उतना ही एसजीएसटी होगा इस महीने का, लेकिन पिछले महीने वाला सीजीएसटी या एसजीएसटी में से कुछ कैरी फॉरवर्ड हो गया हो तो, तो बदल जाएगा ना, या जो कैरी फॉरवर्ड होके आया वो फिगर बड़ी हो जाएगी, वही हुआ है इसमें, यानी ये करेक्ट है। अब आप अगर गलत लिखे थे तो बताइए उसमें आप <laughs> कि आई एम रॉन्ग, ठीक है, question is right, you are wrong, delete मत मारना, ठीक है। अच्छा अब देखो इसको अरेंज कर देते हैं हम लोग पूरी तरीके से।
IGST, CGST, SGST, चार हज़ार, आठ हज़ार, सात हज़ार, ठीक है। चलिए देखिए IGST चार हज़ार है, पहले ये एग्जॉस्ट करना है, खत्म करना है, तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। तो भैया पहले इसको खत्म कर दीजिए, चार हज़ार रुपया हो गया खत्म, खेल खत्म। अब CGST है आठ हज़ार रुपये का, तो आठ हज़ार रुपया में से हमको क्या पे करना है, ठीक है। सबसे पहले आप CGST ही पे करेंगे, तो छः हज़ार ये पे हो गया, बचा दो हज़ार, दो हज़ार से IGST ही पे हो सकता है, दो हज़ार पे कर दिया। आपको समझ में आया? यहाँ पे कोई चॉइस नहीं था, पहले CGST करना था, बचेगा तो IGST पे करना है, खत्म हो गया। अब एस SGST आ रहा है, SGST का क्या करें? SGST से पहले छः हज़ार ये पे करेंगे, बच गया तो एक हज़ार रुपये बच गया है। अभी इस IGST पे करना बाकी है, हाँ दस हज़ार में से चार दो छः हज़ार पे की हो, अभी चार हज़ार और देना है ये, तो चलो एक हज़ार बचा, एक हज़ार दे दो, ठीक है। अब क्या है, ये नील हो गया, ये भी नील हो गया, छः हज़ार में से छः हज़ार गया, नील हो गया। अब ये दस हज़ार में से चार हज़ार ये पे हुआ, दो हज़ार ये छः हज़ार और एक सात हज़ार, तीन हज़ार रुपया पेबल है, ठीक है। तो आप लिखेंगे इसका आंसर है IGST पेबल तीन हज़ार। कोई कैरी फॉरवर्ड है क्या कुछ? नहीं, कोई कैरी फॉरवर्ड नहीं है, पूरी ITC कंज्यूम हो गई है, ITC पूरा कंज्यूम हो गया, ठीक है। एग्जाम्पल फोर मैं चेंज कर देते हैं, इनपुट टैक्स ही बस बताएंगे, आउटपुट टैक्स सेम ही है, ठीक है। इनपुट टैक्स, अच्छा देखिए जरा बताइए क्या ये क्वेश्चन सही है? हाँ, इनपुट टैक्स अलग अलग हो सकता है सर, ये आप सिखा दिए बहुत अच्छे से CGST SGST, ठीक है। क्योंकि हुआ क्या होगा इस महीने में जितना परचेज किया उसका CGST SGST चार चार हजार होगा और छह हजार रुपया ना कैरी फॉरवर्ड CGST आ रहा होगा। पॉसिबल? Yes possible. आइए देखिए, अभी इसको मुझे रफ करना पड़ेगा, ये हटाएंगे हम।
IGST सात हज़ार, ये दस हज़ार, ये चार हज़ार। देखो IGST से पहले IGST घटेगा, सात हज़ार रुपया पूरा कंज्यूम हो गया, ख़त्म। अब दस हज़ार CGST बचा है तो छः हज़ार बेटा यही खपाना है। अब बचा कितना IGST? तीन हज़ार रुपया IGST बचा है भाई, दस में से सात हज़ार पे हो गया, तीन ही हज़ार बचा है, तो तीन हज़ार यहाँ भी यूज़ कर लो। अभी भी एक हज़ार बच रहा है CGST, क्या करें? छः तीन नौ हज़ार कंज्यूम किए, एक हज़ार बच रहा है, SGST पे कर दे? नहीं, CGST से SGST पे होता ही नहीं है। अब जो एक हज़ार बच गया ये कैरी फॉरवर्ड होगा, तो ITC कैरी फॉरवर्ड में CGST आ रहा है कितना? एक हज़ार रुपया। ठीक है, ये तो कैरी फॉरवर्ड में आ गया। आगे बढ़ते हैं, चार हज़ार रुपया SGST है, चार हज़ार पे कर दो, ये भी ख़त्म हो गया। तो ये हो गया नील, ये हो गया नील, और ये बच गया दो हज़ार रुपये। और हम लिखेंगे SGST पेबल दो हज़ार रुपया। अच्छा, क्या यहाँ पे कुछ ऐसा हो सकता था कि सर एक जगह पैसा रुक रहा है दूसरी जगह पे करना पड़ा है? अरे करना पड़ेगा, यहाँ आपने कोई गलती नहीं की है। ये तो तब होता ना जब IGST मेरे पास बचा होता तो हम ये एडजस्टमेंट कुछ इस तरीके से करते कि दोनों की लाइबिलिटी, लाइबिलिटी मिनिमाइज हो जाए, हम इस तरीके से एडजस्ट करने की कोशिश करते। लेकिन भाई अब IGST तो है ही नहीं, तो कुछ अब तो जो हो रहा है वो होने देंगे, आप इसको रोक नहीं सकते। यानी कभी-कभी आपके सही कैलकुलेशन पे भी ऐसा पॉसिबल है कि CGST एक हज़ार रुपये रुक गया है और S D, SGST आपको पे करना है, या वैसे वर्षा SGST एक हज़ार रुपये सरकार के पास रुक रहा है, कैरी फॉरवर्ड हम कर रहे हैं और CGST हम उल्टे पे कर रहे हैं। ठीक है, दिस इज क्वाइट पॉसिबल. और एक जगह जब ऐसा हो रहा था तो मैंने बताया कि देखो एडजस्टमेंट कर सकते हो आप, यहाँ पे कर लो, क्योंकि IGST जब हम पे करते हैं ना, IGST के क्रेडिट को जब हम यूज करते हैं तो हम उसे यूज कर सकते हैं to pay CGST SGST in any manner. यही आपको स्कोप मिलता है एडजस्टमेंट का। ठीक है, आइए अभी काम करते हैं, अब पढ़ा देते हैं आपको, तो देखिए अब मोटा मोटी आपको समझ में आने लग जाएगा। IGST credit should be should first be utilized towards payment of IGST. IGST की क्रेडिट को हमेशा IGST में ही पहले यूज करना है। क्या मैंने ये चीज आपको बताई? हाँ, IGST की क्रेडिट को पहले IGST में यूज करना है, ये बात मैंने बताई। अब मैं क्या करूंगा, हाईलाइट करते रहूंगा जितनी बात मैंने बताई। ठीक है, दूसरा, remaining IGST credit if any can be utilise. अगर IGST की क्रेडिट अभी बची हुई है तो can be utilise towards payment of CGST and UTGS, SGST in any order and in any proportion. पहले किसको बाद में किसको, इससे कोई मतलब नहीं है, किसी भी ऑर्डर में किसी भी रेशियो में कर सकते हैं। That is remaining ITC of IGST can be utilised first towards payment of CGST and then SGST, ऐसे कर सकते हो, या फिर first towards CGST and then SGST and then CGST, ऐसे कर सकते हो। Towards payment of CGST SGST both, 50-50 के रेशियो में, 30-70 के रेशियो में, 40-60 के रेशियो में, जो मर्जी, 52-48 के रेशियो में, ठीक है, मतलब जैसे मर्जी आप वैसे कर लीजिए, 25-75 के रेशियो में, जैसे चाहे जैसे बांट लो। क्या ये बात मैंने आपको सिखाई? हाँ। फिर entire ITC of IGST should be fully utilized before utilizing ITC of CGST और SGST। कह रहा है IGST पूरा खत्म हो जाएगा तभी CGST SGST को हाथ लगाना है। क्या ये बात मैंने बताई आपको? ये बात मैंने बताई कि पहले IGST को एग्जॉस्ट करना है? हाँ, ये बताया मैंने, पहले I T, IGST खत्म होगा फिर CGST SGST को हाथ लगाना है। फिर देखिए ITC of CGST should be utilized for payment of CGST and IGST in that order. फिर उसके बाद मैंने बताया कि CGST अगर है तो उससे CGST पे करोगे और फिर क्या पे करोगे, IGST। देखो ये भी बताया मैंने। फिर कहता है ITC of SGST should be utilized for payment of SGST and IGST in that order. कह रहा है SGST से पहले SGST पे करो, ठीक है भाई, और फिर IGST पे करो, ठीक है। However, अब ये देखिए लाइन क्या बोल रहा है, However, ITC of SGST should be utilized for payment of IGST only after ITC of CGST has been utilized fully. कह रहे हैं SGST की ITC को से आप I G, SGST से आप IGST तभी पे कर सकते हो जब CGST को पूरा यूज कर लिए थे। मतलब ये वाला CGST पूरा यूज हो चुका था इस यहाँ पे, ये IGST पे करने के लिए, तभी SGST से यूज किए हो आप IGST पे करने के लिए। तो हम भी तो पहले यही बताएं आपको कि आई, CGST खत्म हो जाएगा तभी SGST use होगा, ठीक है। यही तो बोल रहा है यहाँ भी, कह रहा है कि आ, भाई देखिए अपना अपना तो CGST से CGST पे करना ही है, ये तो हमको भी मालूम है, और SGST से SGST पे करना है। आपसे ये बोल रहा है कि SGST को IGST पे करने के लिए आप तभी यूज करोगे जब CGST पूरा यूज हो गया है। तो भैया इसका मतलब CGST पूरा एग्जॉस्ट हो गया तभी SGST की बारी ही आएगी, बात ही खत्म। यही तो यूज हो ही रहा है अदर देन, बाकी तो अपना ही अपना पे हो रहा है, बाकी अदर देन तो यही IGST पे हो रहा है, और ये खत्म होने के बाद ही ये आएगा, यही मतलब है इसका। तो आप ऑर्डर ऑफ एग्जॉस्टिंग क्या है, पहले first exhaust IGST, then exhaust, पूरा खत्म करिए, एग्जॉस्ट CGST और देन एग्जॉस्ट SGST। पता है इसका मतलब दो बातें हैं, अब ध्यान से देखिए क्या है।
आपको यूटिलाइज करना है ITC अगर आईजीएसटी का, तो आउटपुट टैक्स कैसे पे होता है? आउटपुट टैक्स कैसे पे होगा? आईजीएसटी की ITC आपको यूटिलाइज करनी है तो आउटपुट टैक्स कैसे पे होगा? आप आईजीएसटी से पहले आईजीएसटी पे करेंगे और फिर आप क्या पे कर सकते हैं, आप सीजीएसटी पे करिए या आईजीएसटी पे करिए, कुछ भी करिए। पहला ये है, दूसरे पे ये है, दोनों में से कुछ भी। अब एक दूसरी बात आती है कि अगर आपको पे करना है आउटपुट टैक्स आईजीएसटी का, तो आप इनपुट टैक्स में क्या कैसे यूज कर सकते हैं। आपके पास इनपुट टैक्स है आईजीएसटी, आपके पास है इनपुट टैक्स सीजीएसटी, आपके पास है इनपुट टैक्स एसजीएसटी, ठीक है, ये तीनों है। आप क्या यूज करेंगे? पहले पहले आईजीएसटी यूज करना है पे करने के लिए, फिर फिर सीजीएसटी यूज करना है और फिर एसजीएसटी यूज करना है। ये कानून कहना चाहता है। जब आईजीएसटी को पे करना है, यही तो हम चार्ट में भी बनाए हैं, जब आईजीएसटी को पे करना है तो ITC यूज करेंगे पहले ये, फिर ये एग्जॉस्ट हो जाएगा तब ये, फिर ये एग्जॉस्ट हो जाएगा तब ये आ रहा है। ये जब ऐसे में देख रहे हैं ना तो ऑर्डर ये है वन टू थ्री, ठीक है, यहाँ वाला यहाँ। और जब हमको आईजीएसटी को यूज करना है, आईजीएसटी को यूज करना है मतलब इसकी बात कर रहा है, देखो कैसे समझाएं आपको। आईजीएसटी को यूज करना है ये मतलब ये है ITC ऑफ आईजीएसटी, ये पिंक वाला केस ये है, ये पिंक वाला केस है, ठीक है, और ये वाला ऑरेंज वाला केस ये है। जब हम ऑरेंज वाला केस है तो ये ये वाला है। सर ये क्या बोल रहे हैं आप? हाँ हाँ, जब ITC आईजीएसटी की यूज करनी है तो आप पहले आईजीएसटी पे करेंगे और फिर सीजीएसटी आईजीएसटी में से कुछ पे करेंगे। लेकिन अगर आपको आउटपुट टैक्स पे करना है आईजीएसटी का, तो पहले भैया आईजीएसटी यूज होनी चाहिए, फिर सीजीएसटी यूज होनी चाहिए, फिर देखो पहले आईजीएसटी यूज हो, फिर सीजीएसटी यूज होगा और फिर ये खत्म हो जाएगा तो फिर एसजीएसटी यूज होगा। हम ये कानून दो बातें बताया है आपको, ठीक है। और अगर मैं ये बताता आपको तो कुछ समझ में आता। क्या बोल रहे हैं सर कि पहले अभी इसमें कुछ भी बोल रहे हैं किसी भी रेशियो में, फिर यहाँ बोल रहे हैं कि पहले ये फिर ये। अब आपको समझ में आ रहा होगा। अगर ये नहीं भी बात दिमाग में बैठेगी ना तो ये टेबल बैठना चाहिए। ये अब गलत होगा, ये टेबल से गलत होगा, टेबल में तो ऐसे ही हो रहा है ना, पहले हम सबसे पहले ये ख़त्म करा रहे हैं, फिर ये ख़त्म करा रहे हैं, फिर ये ख़त्म करा रहे हैं, कुछ गलती होगी ही नहीं, ठीक है।
Cross utilization of credit is available only between CGST और IGST या फिर एंड SGST और IGST। मतलब क्रॉस यूटिलाइजेशन ने मतलब एक टैक्स का दूसरे टैक्स से एडजस्टमेंट एक तो CGST का IGST से हो सकता है और SGST का IGST से हो सकता है। एक क्रॉस यूटिलाइजेशन नहीं हो सकती है, कौन सी, कि CGST को हम SGST से एडजस्ट नहीं कर सकते हैं और SGST को CGST से नहीं कर सकते, मतलब CGST SGST आपस में एडजस्ट नहीं होते हैं, ठीक है। IGST से दोनों टैक्स एडजस्ट हो जाते हैं और IGST भी किसी भी टैक्स से एडजस्ट हो सकता है, बस एक ही चीज आपस में एडजस्टमेंट कहाँ नहीं होता है, CGST और SGST का एडजस्टमेंट आपस में नहीं होता है, ठीक है। एक लास्ट एग्जांपल करेंगे और आज की क्लास ओवर कर देंगे हम लोग, ठीक है। एग्जाम्पल फाइव, आउटपुट टैक्स और Input Tax, IGST, CGST, SGST, पचास हजार, तीस हजार, तीस हजार, साठ हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार। चलिए करिए, आपको सॉल्व करना है। चलिए करिए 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 फटाफट। अच्छा, वीडियो स्टार्ट तभी कीजिएगा जब आपका आंसर हो गया हो, नहीं तो तब तक के लिए पॉज रखिए, ठीक है। चलिए, आई होप आपका हो गया है <laughs> तभी आप देख रहे हैं आगे। पता है ये लाइन कैसे बनानी है ये भी आपके दिमाग में बैठ जाना चाहिए, कहाँ कहाँ से लाइन खींच रहे हैं, इतना जबरदस्त तरीके से ये टेबल बैठना चाहिए तभी आंसर सही होगा, नहीं तो गलत कर दोगे। Input Tax, आप देख रहे हो मेरी लाइन खटाखट अपने आप बन जा रही है, ऐसे आपकी भी बननी चाहिए।
अच्छा, लाइन बनाने से मतलब आप ये तो नहीं समझ गए कि सीधी सीधी लाइन बना दे रहे हैं सर, हमको भी बोल रहे हैं सीधी सीधी बना देना, स्ट्रेट स्ट्रेट, ये नहीं बोल रहे हैं, कहाँ से क्या खींच रहे हैं, कहाँ डब्बा कैसा बन रहा है उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। IGST, CGST, SGST, साठ हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार, तो भैया पचास हजार तो पहले ये एडजस्ट हो जाएगा। अब बचा क्या? अब बचा दस हजार रुपया। कहाँ से एडजस्ट करें बेटा? अगर ये दोनों भी बराबर बराबर होता ना तो हम इतना दिमाग लगाते नहीं, दोनों को बराबर बराबर एडजस्ट करते, दस हजार में पचपन हजार देते थे। अब हम देख रहे हैं एक कम है एक ज़्यादा है, तो एक की लाइबिलिटी ज़्यादा आएगी एक की कम आएगी, ठीक है, फर्क नहीं पड़ता, दोनों में ही लाइबिलिटी तो आएगी आएगी, ये तो दिख रहा है, दोनों में ही लाइबिलिटी आएगी, तो भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि एक की लाइबिलिटी आएगी एक की नहीं आती, ऐसा हो जाता। तो आपने कहा होगा कि सर आप कैसे एडजस्ट करते हैं, वो एडजस्ट करने का फॉर्मूला आप बस बता दीजिए, आप कैसे एडजस्ट करेंगे इसको। देखिए हम क्या करेंगे, हमको दिख रहा है यार सीजीएसटी में ना पाँच पंद्रह हजार की ITC या बीस हजार की ITC है, यानी सीजीएसटी में पाँच हजार की ITC कम है, तो पाँच हजार रुपया जो बच रहा है उसमें से तो सीजीएसटी को दे ही देना चाहिए। आप समझिए हम कैसे बोले, फिर से सुनो, बहुत ध्यान से समझो। देखिए ये बेटा एक क्वेश्चन कराए थे ना आपको, ये वाला आपको याद आ रहा है, ये वाला जिसमें कितना बढ़िया हम सेटिंग बैठाए थे कि छः हजार में से इधर कुछ नहीं दिए थे, यहाँ दो हजार दिए थे। तो क्या अकलमंदी लगाए थे हम? सिंपल अकलमंदी उस समय बताए नहीं थे क्योंकि हमको ये क्वेश्चन आपसे कराना था। क्या अकलमंदी लगाए हमने, देखा, देखो कैसे हम सोचते हैं, हम सोचते कैसे हैं ये देखना है। हमने देखा यार सीजीएसटी की पाँच हज़ार की क्रेडिट है, GST की तीन ही हज़ार की है, यानी सीजीएसटी में तो दो हज़ार की क्रेडिट ज़्यादा है। तो एक काम करते हैं, दो हज़ार रुपया यहाँ पे कम है ना, यहाँ पे क्रेडिट कम है, तो दो हज़ार इसमें से जो भी बच रहा है इसमें से दो हज़ार पहले तो हम एसजीएसटी को ही देंगे, तो दो ही हज़ार बच रहा था, पूरा एसजीएसटी में चला गया। ये हम करते हैं, पहले हम देखते हैं कितना डिफरेंस है क्रेडिट में, उतना तो पहले हम उसको दे देंगे जिसमें कम है, और बाकी जो बचेगा वो आधा आधा दे देंगे, क्योंकि दे तो हम किसी भी रेशियो में सकते हैं। अब देखो मेरी अकलमंदी, अब देखना, हमने कहा दस हजार रुपया मेरे पास बचा है, लेकिन यहां पंद्रह हजार है, यहां बीस हजार है, तो मेरे मन में क्या आ रहा है, ध्यान से सुनो, जो मेरे मन में आ रहा है ना, मन की बात को हम ब्लू पेन से लिखेंगे और जो करेंगे वो रेड पेन से, ठीक है। मन में मेरे आ रहा है सीजीएसटी बेचारे के पास पाँच हजार की क्रेडिट कम है, मेरे पास जो दस हजार बच रहा है ना, इसमें से पाँच हजार तो इसी को देते हैं। अच्छा, तो पचास हजार यहाँ हो गया, पाँच हजार यहाँ हो गया, पचपन हजार बचा कितना और पाँच हजार। अब पाँच हजार बचा है तो हम ढाई ढाई हजार दोनों को देंगे। अब ढाई हजार इसको और देंगे और इसको भी ढाई हजार देंगे।
तो अब यानी हम कितना देंगे, इसको देंगे साढ़े सात हजार रुपया और इसको देंगे कितना, ढाई हजार रुपया। तुम समझे हम क्या किए, जिसकी क्रेडिट कम थी उसको पहले उतना दे देंगे। अब मान लो ये पचपन हजार नहीं, ये बावन हजार होता ही तो हम दो हजार इसी को दिए होते, सीजीएसटी को ही, टू ही थाउजेंड बच रहा होता तो हम इसी को दिए होते। आ रही है बात समझ में? अब देखिए इससे क्या फायदा होगा, अब देखिएगा इसका फायदा कितना बढ़िया होगा। अब ये पंद्रह हजार रुपये सीजीएसटी सीजीएसटी से घटेगा, बात खत्म हो गई, और ये बीस हजार रुपये यहाँ से बचेगा, बीस हजार रुपये यहाँ घटा दिया, ये हो गया नील, ये हो गया सात हजार पाँच सौ पेबल, और ये भी हो गया सात हजार पाँच सौ पेबल, दोनों साढ़े सात सात हजार पेबल आए। ये टेक्निक लगाने से फायदा क्या हो रहा है ये समझिएगा कि अगर लाइबिलिटी आती ना तो दोनों की बराबर आती, अगर नील होता तो दोनों नील हो जाता। ऐसा नहीं होता कि एक की लाइबिलिटी आ गई और एक का क्रेडिट एक्स्ट्रा हो गया, ये नहीं होगा कभी भी। इससे फायदा है, ठीक है, इससे फायदा ये है। हालांकि इस क्वेश्चन में इतना दिमाग लगाने की जरूरत थी नहीं, क्यों? क्योंकि हमको पंद्रह हजार देना ये बात समझ में आ रही है। अब कौन सा दे, अगर सिर्फ देना ही पड़ रहा है तो कौन सा देना पड़ रहा है इसमें फर्क नहीं पड़ता। हम क्यों ये बात बोल रहे हैं, समझो बात को, कि अगर मान लो हम यहाँ साठ हजार में से दस हजार यहाँ घटा दिए होते, ठीक है, तो यहाँ दस हजार घटता, पंद्रह हजार ये घटता, तो यहाँ बचता पाँच हजार, ठीक है, और यहाँ कितना बचता दस हजार। अगर यहाँ पे हम पूरा दस हजार ले गए होते, पूरी क्रेडिट यहीं पे दे देते, तो यहाँ पे पाँच हजार लाइबिलिटी बचती, यहाँ दस हजार, तो पंद्रह हजार ऐसे भी देना है सरकार को, ठीक है। यहाँ फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन किसी किसी केस में फर्क पड़ जाता है अगर आप इस तरीके से नहीं बांटेंगे। जैसा पहले एग्जाम्पल में पढ़ा, दूसरे एग्जाम्पल में पढ़ा था, याद आ रहा है ना आपको, ठीक है, कि एक की क्रेडिट ही बच गई, एक की लाइबिलिटी क्रिएट हो गई। तो ये दोनों को बैलेंस करने की आप कोशिश कर सकते हैं, इन दोनों को बैलेंस करने की कानूनन ऐसा करने की आवश्यकता नहीं है, कानून गलत नहीं कहेगा अगर आप दस हजार यहाँ दे देंगे, यहाँ कुछ नहीं देंगे, या फिर यहीं दस हजार दे दिए यहाँ कुछ नहीं दिए तो भी सरकार कुछ नहीं कहेगी, कानूनन सही कर रहे हो, लेकिन क्लाइंट का फायदा कराना जरूरी है आपका। एक की क्रेडिट बचवा दोगे, दूसरा पे करवा दे रहे हो, तो आप जैसा प्रोफेशनल तो बनना ही नहीं चाहिए, ठीक है। मतलब हम सरकार को कह रहे हैं कि मेरा दस हजार रुपया तुम रखे रहो और ये दस हजार रुपया और ले लो, अरे ये कौन सी बात बकवास हुई? अपना दस हजार रुपया एडजस्ट करा सकते हो अगर, अगर कानूनन अलाउड है तो करना चाहिए ना। वो काम हमने करने की कोशिश की और आपने देखा कि मैंने कैसे एडजस्ट किया, ठीक है। आई होप आपको मजा आया होगा आज की क्लास में, और इसी तरीके से आप यूज करेंगे, अपने क्लाइंट को सर्विस देंगे और एग्जाम में भी बिल्कुल ऐसा ही करेंगे। तो आपने Input Tax Credit के मैकेनिज्म को आज बहुत अच्छे से समझ लिया है। हालांकि Input Tax Credit क्लेम करने की कुछ कंडीशंस होती हैं, ऐसे ही नहीं कि बस इन परचेज किया है तो क्रेडिट क्लेम कर लेंगे, कुछ कंडीशन उसके साथ एसोसिएटेड है। अगली क्लास में आएंगे तो ये सीखेंगे कि इन कंडीशंस के मीट करने पे ही आप ITC के लिए एलिजिबल है। Will stop here.